hello students, आज हम लोग magnetism and matter का chapter चालू कर रहे हैं और इस chapter में आ, सबसे पहला जो क्वेश्चन 5.1 है, ये टोटल आपका सिक्स क्वेश्चन इसके अंदर में है और सबसे पहले हम लोग इसी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और इस क्वेश्चन में टोटल सिक्स क्वेश्चन है, तो एक एक करके हम सारे क्वेश्चंस को समझते हैं। तो टोटल फाइव क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में नहीं बनाएंगे, आ, सिर्फ और सिर्फ 5.1 ही बनाएंगे और इसको अच्छे से समझेंगे क्योंकि ये एक बेसिक चीज़ें है। अगर आपको ये पहला क्वेश्चन अच्छे समझ में आता है तो बाकी जो आने वाले क्वेश्चन है इस chapter में वो भी बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। तो बिना देरी के लिए चलिए चालू करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है, a vector need three quantities of the specified, name the three independent quantity conventionally used to specify the earth magnetic field. तो अर्थ की जो magnetic field है उसमें जो थ्री क्वांटिटीज का यूज किया जाता है वो थ्री क्वांटिटीज कौन सी है? तो सबसे पहला जो क्वांटिटी होता है वो है आपका magnetic declination, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वांटिटी होता है ये। सेकंड जो आपका स्पेसिफिक बोलते हैं उसको बोलते हैं angle of dip, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। और तीसरा होता है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, जिसको हम लोग एच भी बोलते हैं, ऑफ magnetic field. ये है सबसे इंपॉर्टेंट। ये तीनों के तीनों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं किसी अपने हमारे अर्थ के magnetic field को बताने के लिए। अब angle of declination होता क्या है? तो होता क्या है कि हमारा ये अर्थ मान लीजिए, ठीक है, और इसको इस टाइप से डिनोट किया जाता है, तो ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ, ठीक है। अगर ये नॉर्थ है हमारा तो इस नॉर्थ को एक्चुअल में हम जियोग्राफिकली नॉर्थ बोलते हैं। एक्चुअल में जो नॉर्थ हमारा जो कंपास होता है वो एक्चुअल इस जगह में पॉइंट नहीं करता, यहाँ पास में पॉइंट नहीं करता है, इससे थोड़ा हट के इधर में कहीं पास में पॉइंट करता है, अराउंड 11 डिग्री या समथिंग कुछ होता है। थ्योरेटिकल पार्ट आप इसका अलग से मैं बनाया हूँ टोटल, तो आपको प्लेलिस्ट में वो मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हल्का सा डिक्लाइन होता है, ठीक है, और ये डिक्लाइन को ही डिक्लिनेशन बोलते हैं। थोड़ा सा ये इधर झुका हुआ रहता है और इसी को डिक्लिनेशन बोलते हैं, जो अर्थ की magnetic field को बताने का काम करता है। देख रहे हैं, ये हल्का सा झुका हुआ रहता है, ठीक है, और ये कंटिन्यूअसली बढ़ते ही जा रहा है, ठीक है। आ, हमारी एज तो ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टी टू सिक्सटी या सेवेंटी ईयर्स ही होती है, तो हमें उतना नहीं पता चलेगा, पर अभी मान लीजिए कि 2000 चल रहा है, तो अगर उस टाइम पे किसी ने समझा होगा कि अर्थ की magnetic field किस पोजीशन पे है, तो आज के डेट में 2000 साल बाद इसकी जो डायरेक्शन है, ये वाली जो डायरेक्शन है, ये चेंज होती जा रही है धीरे धीरे, तो ये एंगल जो है ये बढ़ते जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहला अर्थ magnetic field क्या है, magnetic declination. सेकंड होता है angle of dip.
angle of dip क्या होता है? angle of dip आपका अर्थ का, मान लीजिए कि अगर ये सरफेस है जिसे हम horizontal component of magnetic field के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, तो अर्थ के सरफेस और आप क्या करिए, निडल ले लीजिए, एक कंपास ले लीजिए आप, ठीक है, और कंपास का निडल जिस साइड में भी पॉइंट करे, मान लीजिए कि ये ऐसे पॉइंट कर रहा है, आप खड़े हो गए अर्थ पे और आपने कंपास लिया और कंपास को सबसे पहले आपने हॉरिजॉन्टल किया तो ये इस टाइप से कुछ दिखाने लगेगा आपका, ठीक है, और उसके बाद इसको वर्टिकल कर दीजिए, क्या कर दीजिए, वर्टिकल कर दीजिए। तो वर्टिकल जैसे ही करेंगे इसको तो ये अर्थ का ज-, ये जो एरो दिख रहा है ये जमीन की तरफ आपका, आपका सरफेस की तरफ पॉइंट करेगा। अब सरफेस की तरफ जब ये पॉइंट करेगा तो ये कुछ ऐसा पॉइंट करेगा, हर जगह का अलग-अलग होता है। अभी आप इंडिया में है तो अलग दिखाएगा, अलग टाइप का डिग्री बनेगा, फिर अगर आप ब्रिटेन में हैं तो कुछ अलग दिखाएगा, यूएसए में है तो कुछ अलग एंगल, ये थोड़ा अलग टाइप का मुड़ेगा, ठीक है। तो एक कंपास आपको शो करेगा। अब इस कंपास को ये जो हॉरिजॉन्टल दिख रहा है जिसको अर्थ सरफेस बोलते हैं, इसके साथ में ये एक एंगल बनाता है और इसी एंगल को बोलते हैं angle of dip, ठीक है। बहुत सिंपल सा था एकदम। अभी ये कभी कभार सरफेस में बहुत लोग इसको समझ नहीं पाते, तो ये जो सरफेस है यही सरफेस को हम horizontal component of magnetic field बोलते हैं। एक्चुअल में ये देखिए मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये बता रहा है आपका कंपास, और ये जो कंपास देख, ये जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ऐसे दिख रही है, ये दो कंपोनेंट में टूट जाता है, एक ये और एक ये, ठीक है। ये ऊपर भी दिखा सकता है, डिपेंड करता है, अगर ये ऐसे जा रहा है तो ये ऊपर और ये ऐसे दिखा सकता है। तो ये वाला जो कंपोनेंट होता है इसको हम वर्टिकल कंपोनेंट बोलते हैं और ये वाला को हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बोलते हैं। तो बहुत लोग सोच रहे होंगे कि सर आपने वर्टिकल वाले का तो जिक्र नहीं किया। जनरली हम लोग हॉरिजॉन्टल के साथ में ही वर्क करते हैं क्योंकि ये अर्थ के सरफेस के पैरेलल चलता है, ठीक है, इसीलिए हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है as compare to vertical component के मुकाबले। ओके है, तो I hope आपको ये तीनों पॉइंट अब अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन हमें क्या सिखा रहा है। ओके स्टूडेंट्स, सेकंड क्वेश्चन हमारा, सेकंड क्वेश्चन क्या बोलता है, the angle of dip at a location in southern India is about 18 degree. तो जो angle of dip हमने समझा था कि ये अगर अर्थ का सरफेस है और ये resultant of the magnetic field है तो साउथर्न एरिया में किसी जगह में आपका 18 डिग्री यहाँ पास में शो कर रहा है, ठीक है। अब पूछ रहा है, ये आपका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, ठीक है, Uh, would you expect a greater or smaller dip angle in Britain? तो ब्रिटेन के बारे में पूछ रहा है। अब उसके लिए तो हमको ब्रिटेन जाके कंपास को लगा के देखना पड़ेगा, ठीक है। फिलहाल तो ब्रिटेन जा नहीं सकते हैं, कोरोना फैला हुआ है। तो मैं आपको जनरली एक एग्जांपल दिखाता हूं। देखिए मान लीजिए कि हमारा ये ग्लोब है, ठीक है, और ये ग्लोब का आपका नॉर्थ साउथ डायरेक्शन मान लीजिए, ठीक है। अब ये जो होता है यहाँ से आप इक्वेटर से इसको ब्रेक कर दीजिए, ठीक है। अब इस साइड के एरिया को जनरली हम लोग साउथर्न हेमिस्फीयर के नाम से बोलते हैं, साउथर्न हेमिस्फीयर, और ये वाले को हम नॉर्थर्न बोलते हैं मान लीजिए, ठीक है। अब ये साउथर्न अगर हेमिस्फीयर है और कंपास अगर इसको इस पॉइंट पे आपका शो कर रहा है, ठीक है, तो ये देखिए ये जो इक्वेटोरियल लाइन होता है इस पे आपका जो एंगल होता है वो जीरो डिग्री होता है, और जैसे जैसे ये नॉर्थ की तरफ जाएगा आपका वैसे वैसे इसकी डिग्री बढ़ती जाती है। और ये वाला भी इधर भी जैसे जाएंगे तो इसको माइनस नाइन्टी बोलते हैं, पर डिग्री तो बढ़ेगी, ठीक है, बस डायरेक्शन के कारण इसको माइनस नाइन्टी बोलते हैं। तो इक्वेटर के पास में जितना हमारा वैल्यू रहेगा उतना डिप एंगल हमको कम मिलने वाला है, और जितना ये पोल के पास में जाएगा उतना ज्यादा हमको डिप एंगल मिलेगा, ठीक है। देखिए ये फील्ड लाइंस कुछ ऐसे करके निकलती हैं और यहाँ से अंदर की तरफ ऐसे जाती है, देख रहे हैं। और इस कारण से जब ये आपका अर्थ के सॉरी मैंने कुछ गलत बना दिया, फील्ड लाइंस मैंने थोड़ा गलत बना दी, ठीक है, आ, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा जाएगा आपका फील्ड लाइंस नॉर्थ से निकलेगा और ऐसे जाएगा। और देखिए जब ये इस पॉइंट पे आता है तो इसका अर्थ का देखिए हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऐसा है और magnetic field का जो रिजल्टेंट है वो भी एकदम ऐसा है, पैरेलल होने के कारण इसकी डिग्री जो होती है वो जीरो हो जाती है। तो ये किस जगह में पैरेलल रहता है और इस जगह से घूमते जाता है, ठीक है, तो इस जगह में ये पैरेलल है, तो इक्वेटर में इसीलिए angle of dip जीरो होता है। और देखिए यहाँ पास में ये अंदर से निकल रहा है बाहर, ठीक है, तो इस पॉइंट को हम लोग क्या बोलेंगे, तो इस पॉइंट पे देखिए यहाँ पास में अर्थ सरफेस को 90 डिग्री पे काट रहा है, इसीलिए यहाँ 90 होता है, ये जीरो होता है, ठीक है। अभी मैं आपको एक राज की बात भी बता देता हूँ, अगर आपने chapter को अच्छे से पढ़ा है तो आपको मालूम होगा वैसे तो ये, और जो लोग नहीं पढ़े हैं उतना अच्छे से उसके लिए बता देता हूँ मैं। अगर ये साउथर्न हेमिस्फीयर हमारा है जो बोलते हैं हम लोग, ठीक है, और ये आपका नॉर्थर्न हेमिस्फीयर है और आपका कंपास जो है इस पॉइंट इस तरफ पॉइंट कर रहा है, तो इसका मतलब आप क्या सोच रहे हैं कि ये क्या है। अगर आपका कंपास इधर शो कर रहा है तो हम जनरली मानते हैं कि ये नॉर्थ है, पर एक्चुअल में जो मैग्नेटिक नॉर्थ होता है, कौन सा मैग्नेटिक नॉर्थ, एक्चुअल में जहां से फील्ड लाइंस निकल रही है, तो ये आपका क्या होगा, साउथ होगा, ना कि नॉर्थ। क्या होगा ये, साउथ। अभी आप खुद सोचिए कि हमको मालूम है कि नॉर्थ को कौन खींचेगा, साउथ खींचेगा, ठीक है। और हमारा कंपास का जो निडल है वो अगर नॉर्थ है, ये एरो अगर नॉर्थ है, तो ये किधर खिंचाएगा आपका, किस साइड अट्रैक्ट होगा, तो ये साउथ की तरफ अट्रैक्ट होगा। तो इस पॉइंट की तरफ अगर, अगर अट्रैक्ट हो रहा है तो ये पॉइंट कौन सा पॉइंट है, ये जरूर साउथ, साउथ पॉइंट होगा, तभी तो ये अट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। ये बस आपके नॉलेज के लिए मैं बता दे रहा हूँ, ये बहुत ही ज्यादा जरूरी कंसेप्ट है भी, ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन में फिर से। तो पूछ रहा है कि इस आ, जो ब्रिटेन का जो एंगल है वो कैसा रहेगा। तो जो ब्रिटेन है आपका, ये आपका इस साइड में थोड़ा ज्यादा आता है, पोल के साइड में थोड़ा ज्यादा आता है, ठीक है। और पोल के साइड ज्यादा आने के कारण आपका ग्लोब में आप देख सकते हैं, तो पोल की तरफ ज्यादा होने के कारण इसका जो angle of dip है वो भी क्या मिलने वाला है आपको, ग्रेटर मिलता है, ठीक है। मैंने बुक में पढ़ा था कि अराउंड इसकी 70 डिग्री के आसपास में ये एंगल कुछ रहता है, ठीक है। एग्जैक्टली किस लोकेशन के बेसिस पे ये बता रहा है मुझे नहीं मालूम है, ठीक है। तो आप इसको एक बार देखना पड़ेगा हमको कि बुक्स, बुक्स में तो पता नहीं चलेगा, इंटरनेट में आपको ग्लोब में एक्चुअल चेक करना पड़ेगा, नहीं तो पर्टिकुलर ब्रिटेन जाके चेक करना पड़ेगा, तभी हमको समझ में आएगा कि ये 70 डिग्री किस पोजीशन के लिए बता रहा है, क्योंकि हर पोजीशन के लिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अलग काटेगा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को और उसकी डिग्री चेंज होती जाती है, ठीक है। तो एग्जैक्टली ये भी नहीं बोल सकते। देखिए साउथर्न इंडिया में भी कोई एक ना कोई पॉइंट होगा जिस पॉइंट पे ये 18 डिग्री शो कर रहा है। पूरे इंडिया में अगर आप घूमेंगे तो अलग-अलग डिग्री शो करेगा, ठीक है। तो ये एग्जैक्टली आपको नहीं मिलने वाला किसी पॉइंट पे, ओके है, ठीक है। किसी एक पॉइंट पे मिलेगा, मतलब हर जगह आपको 18 डिग्री नहीं मिलने वाला है, ओके है, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आई होप आपको ये क्वेश्चन अब अच्छे समझ में आ गया होगा। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्वेश्चन भी काफी मजेदार क्वेश्चन है, जो पिछले वीडियो के मैंने आपको थोड़ा सा कंसेप्ट बताया था उसके ऊपर में बेस्ड है। अभी देखिए क्या बोलता है, if you made a map of magnetic field line at Melbourne in Australia, ठीक है, would the line seems to go into the ground और आउटकम ऑफ द ग्राउंड। अभी पूछ रहा कि ग्राउंड से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलेगी बाहर की तरफ या तो क्या अंदर की तरफ हो जाएगा। अभी जनरली हम क्या समझते हैं, देखिए ये हमारा ग्लोब है, ठीक है, और ये हम नॉर्थ है और इसको हम साउथ बोलते हैं, ओके है। अब हम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसा बनाएंगे, इसका मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हम बोलेंगे कि ये निकल रहा, देखिए जो ऑस्ट्रेलिया है वो हमारा साउथर्न हेमिस्फीयर एरिया में आता है, कहीं इस जगह में रहता है जिसको हम साउथर्न हेमिस्फीयर के नाम से जानते हैं। ये एरिया को पूरे इक्वेटर के नीचे वाले हिस्से को साउथर्न और ऊपर वाले को नॉर्थर्न बोलते हैं, ठीक है, हेमिस्फीयर। अब ऑस्ट्रेलिया आपका इसका इस जगह में आता है, मतलब साउथर्न हेमिस्फीयर मतलब साउथ एरिया है। और जनरली हम जानते हैं कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो नॉर्थ से निकलती है और साउथ की तरफ जाएगी, तो यहाँ से निकलेगा और अंदर की तरफ इधर जाने वाला है, ठीक है। अभी मैं क्या, अभी हम इस तरीके से जानते हैं तो हम क्या बोलेंगे कि ऑस्ट्रेलिया अगर यहाँ है तो इस जगह में अंदर की तरफ ये जा रहा है फील्ड लाइंस, तो सिंपल सा एकदम आंसर था इसका, पर एक्चुअल में ये आंसर रॉन्ग होगा। अब क्यों रॉन्ग है, इसका सिंपल सा आंसर है कि ये मैग्नेटिक हमारा जो कंपास है इसको नॉर्थ बोलता है, पर एक्चुअल में ये नॉर्थ नहीं है, ये एक्चुअल में मैग्नेट के हिसाब से साउथ है। ज्योग्राफिकली भले नॉर्थ होगा पर अंदर से इस पॉइंट, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे ये साउथ है और ये नॉर्थ है। तो अगर ये नॉर्थ है तो फील्ड लाइंस यहां से बाहर निकल रही है, ना कि अंदर की तरफ जा रही है। और फील्ड लाइंस इधर से बाहर की तरफ निकल रही हैं तो इसका मतलब है कि जो आंसर होगा वो कम आउट होगा।
ना कि इन होगा, ठीक है। इनटू द ग्राउंड नहीं होगा बल्कि कम आउट होगा। इस चीज को समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो हमेशा याद रखिएगा जिधर भी कंपास पॉइंट करे कि ये नॉर्थ है, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि उस पर्टिकुलर पॉइंट पे फील्ड लाइंस जरूर आपका साउथ की तरफ शो कर रहा है। अगर नॉर्थ है तो कंपास अगर एरो इस साइड दिखा रहा है तो इसका मतलब है कि ये साउथ है, क्योंकि कंपास का निडल नॉर्थ है ना, तो ये नॉर्थ होने के कारण ये एक मैग्नेट ही है एक्चुअल में देखा जाए तो, छोटा सा निडल जो है ये मैग्नेट है। अब मैग्नेट का ये अगर नॉर्थ है तो ये जरूर साउथ को पॉइंट कर रहा है, तभी तो ये नॉर्थ है। अगर ये नॉर्थ होता तो ये साउथ को पॉइंट करता। ओके है, ये छोटा सा कंसेप्ट था, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। मैप के बारे में बहुत ज़्यादा मुझे जानकारी नहीं है तो इस फील्ड में मैं ज़्यादा नहीं जा रहा हूँ। ये ऑस्ट्रेलिया का पॉइंट जो है, ये ऑस्ट्रेलिया यहीं कहीं रहता है आपका इस जगह में, ठीक है। और ये साउथर्न हेमिस्फीयर के अंदर में आता है और मैक्सिमम जो आपका पॉपुलेशन है वो नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में थोड़ा सा ज़्यादा है। जैसे हमारा इंडिया इस इस पर्टिकुलर पॉइंट के आसपास में इक्वेटर पे, ठीक है, शायद क्रॉस भी कर रहा है हमारा, बोलते हैं कि हमारा जो नागपुर एरिया है वहां से ये क्रॉस होता है आपका इक्वेटर लाइन, ठीक है। और इसको हम नॉर्थर्न हेमिस्फीयर के हेमिस्फीयर पे लेके चलते हैं। ओके है, आई होप आपको ये क्वेश्चन अब अच्छे समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके स्टूडेंट्स, तो ये भी एक लॉजिकल क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को समझ पहले पढ़ते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है। In which direction would a compass free to move in the vertical plane point to if located right on the geomagnetic north और साउथ पोल। ठीक है, अभी हमारा अगर देखिए ये हमारा अर्थ है, ठीक है, और नॉर्मली हम मान लेते हैं कि ये नॉर्थ पोल दिखा रहा है और ये साउथ पोल आपका है, ठीक है। और जब कंपास निडल को इस जगह में इसके एकदम इस पोजीशन पे रखेंगे तो उस पॉइंट पे, ये आपका अगर कंपास इस पॉइंट पे है तो इस पॉइंट पे जैसे ही आप पहुंचेंगे, ठीक है, तो जो ये कंपास का निडल है अगर इसको आप वर्टिकली ऐसे खड़ा कर दे तो ये सीधा अंदर की तरफ शो करेगा, मान लीजिए, ठीक है, कि ये नॉर्थ है। अगर ये शो कर रहा है तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का जो एंगल है वो कितना बनेगा, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का जो एंगल है वो कैसा होगा, जीरो बनेगा, एकदम सिंपल सी बात है, क्योंकि वर्टिकली वाला तो एकदम 90 हो गया ना, ये वाला पोजीशन आपका है कि नहीं है। तो ये अगर एकदम इस सरफेस के हो गया तो ये सरफेस जो है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वाला है वो एकदम जीरो हो जाएगा, स्ट्रेट हो जाएगा, क्योंकि ये तो इसका कोई कंपोनेंट तो ब्रेक होगा ही नहीं, एकदम स्ट्रेट लाइन के कंपोनेंट कहाँ ब्रेक होने वाले हैं, कुछ नहीं होगा, ठीक है। अब हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट अगर जीरो हो गया और कंपास को मैं हॉरिजॉन्टली ऐसे रख दूं तो ये अगर कहीं शो ही नहीं करने वाला है आपका, क्योंकि किसी डायरेक्शन आपको कोई एंगल ही नहीं मिल रहा है अगर, ठीक है। तो एक चीज याद रखिएगा, अगर आपका ऐसे कंपास आपका है, ये ऐसा सीधा सीधा आप हॉरिजॉन्टल रखें, ठीक है, वर्टिकल नहीं रखें, ऐसा नहीं रखें, हॉरिजॉन्टल रखे हैं, तो ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ही आपको डायरेक्शन बताता है कि किस साइड में आपका नॉर्थ है और किस साइड में आपका साउथ है। पर अगर आप इसको नॉर्थ और पोल और साउथ पोल के एकदम ऊपर रख दें ठीक है, तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे ये फ्री हो जाता है एकदम, मतलब ये हर तरफ डायरेक्शन दिखाता है, क्योंकि इस जगह से हर तरफ के, मतलब हर पॉइंट पे आपकी फील्ड लाइंस निकल रही है, तो ये क्या हो जाता है, उस पॉइंट पे फ्री हो जाता है एकदम, क्योंकि इस पे कोई एंगल नहीं बन रहा, इसको कहीं भी डायरेक्शन शो नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि ये नॉर्थ पे ही है या फिर ये साउथ पे ही है, तो इसको डायरेक्शन शो करने की जरूरत है क्या? नहीं है। अगर ये आप इधर कहीं रख दें या इधर कहीं रख दें तो ये डायरेक्शन शो करेगा कि हाँ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की डायरेक्शन इस साइड में है, तो हमें इधर जाना है, मतलब ये नॉर्थ का साइड है। पर अगर आप नॉर्थ पोल के ऊपर ही रख दें तो ये फ्री हो जाता है, क्योंकि इसको कहीं शो करने की ही जरूरत नहीं है, और शो करने की जरूरत नहीं है तो ये फ्री हो जाएगा आपका। तो यही लिखा है, would a compass, yes the compass will be free to move in a vertical plane point. तो वर्टिकल प्लेन पॉइंट पे ये फ्री हो जाता है। ओके है, इतना सिंपल सा कंसेप्ट था ये। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ओके है, ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके स्टूडेंट्स, तो ये भी क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, थोड़ा सा मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू में है। ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, the earth field it is claimed रफली approximate the field due to a dipole of the magnet movement, magnetic movement eight into one zero, uh, ten into ten power twenty two joules per tesla, uh, located at its, uh, center. ठीक है, तो सेंटर पॉइंट पे आपका इतना आपका शो कर रहा है magnetic moment. Check the order of magnitude of this number is some way. अब हमको इसका मैग्नीट्यूड, अ, मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, ठीक है, उसको आपको चेक करना है। The electric field it is claimed. तो मैग्नेटिक फील्ड अब कैसे चेक किया जाए, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है B equal to mu zero upon four pi M upon R three. This is the magnetic moment. ठीक है, अब वैल्यूज हमारे पास में दिया हुआ है, तो ये आर हमको नहीं दिया गया है यहाँ पास में, तो आर जो होगा वो अर्थ के बारे में पूछ रहा है, तो अर्थ का जो रेडियस होगा उसे हमको पता करना पड़ेगा, तो वो होता है 6400 किलोमीटर। तो इसको जनरली लिखते हैं मीटर में, तो 6.4 इंटू टेन टू पावर 6 मीटर लिखेंगे। ठीक है, वैल्यू को पुट कर दीजिए, तो म्यू अपॉन फोर पाई होता है ten to the power minus seven. Magnetic moment जो होगा वो होगा eight into ten to the power twenty two, six point four into ten to the power six का स्क्वायर, सॉरी क्यूब। और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये नियर अबाउट 0.3 into ten to the power minus four tesla आएगा। ठीक है, दिस इज द आंसर। आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप कर लेंगे। ठीक है, और मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू जरूर बताइएगा कि आपने किया कि नहीं किया। ठीक है, छोड़िएगा नहीं, डायरेक्ट मत लिख दीजिएगा मेरे जैसे आप। ठीक है, आ, क्योंकि मैं अगर सॉल्व करूंगा तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो जाएगा। और this is not the math class, this is the physics class. We are concentrated on concept, not the mathematical concepts. Okay, और इसके लिए हम लोग मैथमेटिकल कंसेप्ट के लिए अलग से बनाएंगे वीडियो, और मैंने काफ़ी सारे वीडियो बनाए भी हैं जिसमें मैंने मैथ्स को बताया है कि इस, इन चीज़ों को कैसे ट्रिकली सॉल्व किया जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालना है। जस्ट ये फॉर्मूले के ऊपर में डिपेंड था हमारा चीज़ें, ठीक है। अगर ये फॉर्मूला आपको मालूम होगा तो आप आराम से इसका आंसर निकाल सकते हैं, ओके है। और अगर इसको जनरली चेक भी किया जाता है, अगर आप किसी डिवाइस से लेके चेक करेंगे तो आपको यही आंसर भी मिलने वाला है, ठीक है। तो check the order of this number in some way करके बोला है जो, तो ये आपका थियोरेटिकली हो गया और प्रैक्टिकली आप डिवाइस से भी चेक कर सकते हैं कि ये आ भी रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। ओके, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और लास्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके स्टूडेंट्स, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। थोड़ा सा बस कंसेप्ट की जरूरत है इसमें भी। तो देखिए क्या बोलता है, geologist claim that beside the main magnetic north south pole there are several local poles on the earth's surface oriented in different direction. और ये दो, अ, बहुत सारे ऐसे पोल्स हैं आपका अर्थ सरफेस पे जो अलग-अलग डायरेक्शन में शो करते हैं। How is such a things possible at all, और क्या ऐसा पॉसिबल है भी कि नहीं, जियोलॉजिस्ट जो क्लेम कर रहे हैं क्या ऐसा पॉसिबल है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं आपका इसका आंसर दे देता हूँ, यस इट इज पॉसिबल, ठीक है। तो आप बोलेंगे कि मान लीजिए ये हमारा नॉर्थ है और ये साउथ है सर, तो ये नॉर्थ और साउथ पोल है, हमको ये मालूम है। तो आप बोल रहे हैं कि और भी आपके लोकल पोल्स यहाँ पास में है, तो क्या ऐसा पॉसिबल है? यस इट इज पॉसिबल। क्यों ऐसा पॉसिबल है? हमको मालूम है कि अर्थ की जो सरफेस है, इस सरफेस में कई जगहों में ऐसे हमारे लोकल मैग्नेटिक मटेरियल्स पाए जाते हैं, लोकल मैग्नेटिक मटेरियल्स पाए जाते हैं, पाए जाते हैं कि नहीं? अगर आपका आंसर यस है तो अगर ये मैग्नेटिक मटेरियल्स हैं जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को अपने पास रखते हैं, तो जरूर इनके पास में नॉर्थ और साउथ पोल भी होगा, तभी तो ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज रख रहे हैं। और अगर नॉर्थ और साउथ पोल इनके पास में है तो जरूर ये डाइपोल्स भी बना रहे हैं, ठीक है, डाइपोल्स तो बना ही रहे हैं। तो ये नॉर्थ और साउथ पोल अगर रख रहे हैं तो हमारा आंसर सिंपल सा हो गया कि local poles on the earth surface oriented in different direction, तो जरूर ये अलग-अलग डायरेक्शन में शो करेंगे क्योंकि ये खुद एक मैग्नेट है, ठीक है। अर्थ तो मैग्नेट है ही जो कि नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन बना रहा है हमारा, पर ये भी तो कुछ डायरेक्शन को शो कर रहे होंगे, तो ये अलग डायरेक्शन शो करेंगे, ये आपका नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में शो नहीं करने वाले हैं, ठीक है। तो दिस इज द कंसेप्ट कि जितने भी अलग-अलग डिफरेंट मटेरियल्स हैं वो भी अपने खुद की मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जो रखते हैं वो अपने नॉर्थ पोल साउथ पोल बनाएंगे, क्योंकि अगर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है तो नॉर्थ और साउथ पोल है, सिंपल सी बात है। इसी को हम बोलते हैं लोकल पोल्स। और कोई अलग से कंसेप्ट नहीं है, यही एक कंसेप्ट है, ठीक है। द थिंग्स इज पॉसिबल। और क्यों है? क्योंकि ये लोकल पोल्स जनरेट होते हैं ये मैग्नेटिक मटेरियल्स के कारण। ओके है, ठीक है। तो this is the final question, और इसी तरीके से ये वीडियो को भी हम लोग यहीं क्लोज करेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये टोटल फाइव, अ, सिक्स क्वेश्चंस जो थे ये अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी मन में कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए है, बिना हेजिटेशन आप क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। आपके मन में कोई भी physics रिलेटेड डाउट हो तो आप जरूर पूछिएगा, ठीक है। तो इस वीडियो को आप क्लोज कर देते हैं यहीं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और हमारे चैनल से अगर आप नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for joining this video. आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।